Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर थर्टी, इक्कीस जनवरी की है बेटा, गणित सब्जेक्ट की है, सिक्स्थ क्लास के बच्चों के लिए, जिसमें हम प्रायोगिक ज्यामिति यानी कि लंब रेखाएँ क्या होती हैं, इस चैप्टर में आज हम लंब रेखाएँ क्या होती हैं या उनको कैसे ड्रॉ करते हैं वो जानेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन है यानी कि भूमिका। दो प्रतिच्छेदी रेखाएं जिनके बीच का कोण समकोण हो, समकोण क्या होता है बेटा? नब्बे डिग्री का कोण, ठीक है। समकोण हो तो उन्हें लंब रेखाएं कहते हैं। यानी कि देखो ये वाला कोण क्या है, नब्बे डिग्री का होता है जब हम इसको इस तरीके दिखाते हैं, क्योंकि ये समकोण है। तो जब दो ये दोनों रेखाएं क्या बेटा एक दूसरे को काट रही हैं तो इनके बीच का जो कोण है वो नाइन्टी डिग्री का है। देखो काट तो ऐसे भी सकती है लेकिन इनके बीच का कोण नाइन्टी डिग्री नहीं है, ठीक है, लेकिन इसमें है। तो ऐसी जो क्या नाम है रेखाएं होती हैं ये एक दूसरे के ऊपर क्या होती है, लंबवत होती हैं, इनको लंब रेखाएं बोला जाता है। उदाहरण के लिए पुस्तक का एक कोना जहां दो रेखाएं परस्पर समकोणों पर हैं। अब देखो पुस्तक ऐसे होती है तो बेटा इसका ये वाला कोना और, और ये, ये दोनों एक दूसरे पर क्या है, लंब है, ठीक है, नाइन्टी डिग्री का इनके बीच में एंगल है, कोण है, ठीक है। तो ये क्या है, लंब रेखाएं। अब हम इसको ड्रॉ कैसे करते हैं लंब रेखा को बेटा, तो देखो रूलर और सेट स्क्वायर ये हम पढ़ चुके थे बेटा चैप्टर की स्टार्टिंग में कि किन किन प्रायोगिक ज्यामिति का हम प्रयोग करते हैं ये सब रेखाएं खींचने के लिए या कोण बनाने के लिए। तो उसी में से है एक रूलर और एक है सेट स्क्वायर। सेट स्क्वायर कुछ इस तरीके का होता है जो ये आप देख रहे हो। इसकी सहायता से हम कैसे लंब रेखा को खींचेंगे वो हम देखेंगे यहाँ। तो देखो चरण एक, पहला स्टेप क्या करोगे, रूलर की सहायता से रेखा एल खींचोगे। आपने देखो ये ऐसे एल रेखा खींच ली एक रूलर की स्केल की सहायता से, उसको एल नाम दे दिया, ओके। उसके बाद उस रेखा पर एक बिंदु पी दर्शाओगे, तो मान लो मैंने यहाँ पर पी बिंदु दर्शा दिया जैसे यहाँ दिखाया गया, ठीक है। अब चरण दो क्या है कि रूलर को रेखा पर और समकोण बनाने वाले सेट स्क्वायर को बिंदु पर लाएं, ठीक है। तो रूलर को रेखा पर और समकोण बनाने वाले सेट स्क्वायर को बिंदु पर लेकर आना है, यानी कि जो हमने ये रेखा खींची अब इसके एक साइड तो हम यहाँ स्केल रख देंगे, ठीक है, अपनी नोटबुक के ऊपर, और दूसरी साइड हम क्या रखेंगे, एक सेट स्क्वायर इस तरीके से रखेंगे कि उसका जो ये एक कोना हो वो इधर आ जाए इस बिंदु पर जहाँ हमने वो बिंदु पी माना, यहाँ दिखाया ना, तो ये कोना। अब क्या करेंगे, ये लाइन तो इस पर पहले से ही है, ठीक है, अब इसके बिल्कुल सीधा यहाँ पर एक और लाइन खींच देंगे, ठीक है। तो ये और इस यहाँ पर यहाँ इस लाइन को क्या नाम दे देंगे, यहाँ पर पॉइंट को क्यू। तो अब ये पी और क्यू क्या हो गया, एक और रेखा हो गई, खिंच गई, जो कि क्या है, इस वाली एल रेखा पर लंबवत है। तो अब सेट स्क्वायर और रूलर की सहायता से पी क्यू खींचा, खींच लिया हमने। पी क्यू रेखा एल पर क्या होगी, लंब होगी, यानी कि नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी। हमें हम इसे पी क्यू लंबवत है एल लिखते हैं इसको, ठीक है। मतलब कि हम लंब दर्शाने के लिए कि कौन सी रेखा किस पर लंब है हम कैसे दर्शाते हैं, इस तरीके से एक को एक रेखा को दूसरी रेखा के ऊपर इस शॉर्ट फॉर्म में हम दर्शा सकते हैं कि ये वाली रेखा इस वाली रेखा पर लंबवत है, ठीक है। तो हम ऐसे दर्शाएंगे, आपको याद रखना है, जब भी ऐसा दिया होगा तो आपको खुद समझ जाना है कि इसका मतलब ये दोनों रेखा एक दूसरे के लंबवत है, इनके बीच का कोण जो है 90 डिग्री का है। ओके, अब हम देखते हैं बेटा कि रूलर और प्रकार की सहायता से लंब रेखा हम कैसे खींचेंगे, ये सीखेंगे। तो क्या करना है, फिर से रूलर की सहायता से एक एल रेखा खींच लेनी और उस पर एक बिंदु दर्शा लेना है। तो जैसे ये हो गया। उसके बाद चरण एक, पी को केंद्र मानकर एक त्रिज्या लेकर एक अर्धवृत्त बनाना है। पी को हम केंद्र मानेंगे, ठीक है। अब ये त्रिज्या आप कोई थोड़ी सी, ठीक है, एक सेंटीमीटर की मान सकते हो आप, ठीक है। तो एक सेंटीमीटर आप यहाँ स्केल से मेजर कर लोगे, प्रकार को खोल लोगे, एक सेंटीमीटर प्रकार खोलकर इस बिंदु को केंद्र मानकर यहाँ से एक त्रिज्या खींचोगे प्रकार से, ठीक है। तो ये यहाँ पर दो बिंदु पर काटेगी इसको, ए और बी हम उसको नाम दे देंगे। तो बिंदु ए और बी पर प्रतिच्छेदित करती है वो जो त्रिज्या हमने खींच, एक अर्ध सर्कल बना देंगे इस पर केंद्र मानकर एक सेंटीमीटर की त्रिज्या से एक इस पर अर्धवृत्त बना देंगे, यानी कि पूरा तो ऐसे होता है लेकिन हम सिर्फ अर्धवृत्त बनाएंगे जो इसको ए और बी बिंदु पर काट रही है, ठीक है। तो ए और बी बिंदु को केंद्र मानना है अब हमें। देखो अब इतना करने के बाद फिर ए और बी को केंद्र मानकर दो चापों की रचना इस प्रकार कीजिए जो परस्पर क्या ऊपर काटे, यानी कि एक बार इसको केंद्र माना तो यहाँ पर पॉइंट रख दिया और प्रकार का, और दूसरी पेंसिल से हमने यहाँ पर एक क्या कर दी, चाप लगा दी। फिर इस पर रखेंगे एक बार प्रकार को और फिर यहाँ से एक चाप लगा देंगे, ठीक है। अब जो ये एक बिंदु पर काटेंगी जब आपस में, उसको हम इस बिंदु से मिलाएंगे तो हमें जो रेखा मिलेगी वो इस रेखा के क्या मिलेगी, लंबवत मिलेगी, यानी इनके बीच का कोण जो है 90 डिग्री का मिलेगा, आप चेक करोगे तो। ओके, तो इस तरीके से भी खींच सकते। तो पी क्यू को रूलर की सहायता से मिलाया फिर हमने, ठीक है, इसको मिला दिया और एल पर ये लंब हो गई। हमें, हम इसे पी क्यू लंब है एल पर लिख सकते हैं। ओके, अब हमें बेटा इसकी प्रैक्टिस करनी है। देखो प्रश्न एक, एक छः सेंटीमीटर रेखाखंड खींचे और इस पर कोई बिंदु एम अंकित कीजिए। तो एक रेखाखंड खींच लिया हमने, ठीक है। उस पर क्या है, छः सेंटीमीटर का लेना है तो आप स्केल की सहायता से इसको देखो ये तो रेखा थी, हम एक रेखाखंड खींचेंगे। रेखाखंड का मतलब क्या होता है, उसके दो बिंदु होते हैं, अंतिम बिंदु। ये खींच ली और ये छः सेंटीमीटर की स्केल की सहायता से आपको खींचनी है, खींच ली। अब इस बिंदु पर कोई बिंदु अंकित करना, मान लो हमने यहाँ पर एक बिंदु अंकित कर लेना है, ठीक है। अब इस बिंदु को हमने एम नाम दे देना है, जो जो बोला है वो वो करना है, कर दिया। अब एम से होकर ए बी पर एक लंब और रूलर और प्रकार के द्वारा खींचना है, मतलब कि अब इस ए बी पर, इसको हम क्या मानेंगे, ए बी। तो इस ए बी रेखाखंड पर हमें क्या करना है, रूलर की और प्रकार की सहायता से एक लाइन खींचनी है जो कि क्या हो, मतलब इस तरीके की जो इसके लंबवत होगी, ठीक है। तो देखो अब कैसे करेंगे, सेम टू सेम जो ये किया है आपको यही करना। पहला स्टेप आप ये लिखोगे रूलर की सहायता से, यहाँ पर क्या करोगे, ए बी खींची, यहाँ पर खींची कर लेना, खींची उस रेखा पर एक बिंदु ए दर्शाया, आप लिखोगे दर्शाया। वैसे ही करो जैसे मैं बोल रही हूँ, रूलर की सहायता से रेखा ए बी खींची और उस रेखा पर बिंदु एम, ठीक है, बिंदु एम दर्शाया, इतना कर दिया। उसके बाद चरण एक में कि एम बिंदु को केंद्र मानकर एक त्रिज्या लेकर अर्धवृत्त बनाया, ठीक है। अब आप खुद बना रहे हो तो आपको बताना है, बनाया जो रेखा एल को दो बिंदु, देखो जो रेखा एल को क्या करेगी, ये बिंदु बेटा यहाँ से हटा, ए बी को हटा देना। यहाँ पर क्या लिखोगे, कुछ भी मान सकते हो आप, मान लो यहाँ पर पी और क्यू, ठीक है, पी के ऊपर प्रतिच्छेदित करती हैं, ठीक है, करती हैं, ओके। और इसको क्या करोगे, यहाँ पर ए और बी मान लोगे, और फिर यहाँ पे क्या नाम है, ये भी ए और बी था बेटा आपका, वन मिनट, यहाँ ए और बी माना, अब ये ए और बी नहीं है, ये आपने क्या माने हैं, पी और क्यू, ठीक है, ये आपकी रेखाखंड थी ए और बी, ओके। फिर ए और बी को केंद्र मानकर दो चापों की सहायता से, ए और बी नहीं है यहाँ, पी और क्यू, पी और क्यू को केंद्र मानकर दो चापों की रचना इस प्रकार की, जो परस्पर किस पर काटते हैं, देखो इस बिंदु को आप क्या मानोगे, इस बिंदु को आप पी क्यू आर मान सकते हो, ठीक है, कि आर पर काटती हैं, काटती हैं। फिर चरण थ्री, चरण थ्री क्या होगा बेटा, जो आपने ये खींची है, ये एम माना था ना आपने यहाँ पर, इसको एम कर लेना, एम, एम और आर, तो यहाँ पर लिखोगे एम आर को रूलर की सहायता से मिलाया, क्या लिखोगे, मिलाया। फिर पी क्यू की बजाय क्या लिखोगे आप यहाँ पर, एम आर, एम आर किस पर लंबवत है, ए बी पर लंब है, इसलिए हम इसे क्या कर सकते हैं, एम आर लंब है ए बी लिख, लिखते हैं कर दो या फिर लिख सकते हैं, ठीक है, ये कर दोगे। अब आप इसको बेटा ध्यान से सोच देखो मैंने क्या क्या किया हुआ है, वही आपको करना है। यहाँ पर ये बिंदु आपके क्या हैं, यहाँ पर आप पी और क्यू हैं, ठीक है, पी और क्यू, और ये आपका एम और ये आर है, ठीक है। ये सारे चारे ही, चारों के चारों आपको बनाने हैं। ये ए और बी है, इनके एंड पॉइंट दिखा देना, सभी के एंड पॉइंट दिखाने, दिखा देना, ए बी, ओके। ये आपको करना है, मैं पढ़ के बता देती हूँ। रूलर की सहायता से रेखा ए बी, देखो कलर चेंज करके बताती हूँ, रूलर की सहायता से रेखा ए बी खींची, उस रेखा पर एक बिंदु एम दर्शाया। फिर चरण एक में लिखोगे एम को केंद्र मानकर एक त्रिज्या लेकर एक अर्धवृत्त बनाया, जो रेखा, यहाँ पर एल नहीं लिखोगे, इसको क्या कहोगे, ए बी, जो रेखा ए बी को दो बिंदुओं यानी कि पी और क्यू पर प्रतिच्छेदित करती है। फिर पी और क्यू को केंद्र मानकर दो चापों की रचना इस प्रकार की, ठीक है, जो परस्पर आर पर कट करती है, ठीक है, या आर पर काटती है। चरण तीन में लिखोगे एम आर को रूलर की सहायता से मिलाया, एम आर ए बी पर लंब है, हम इसे एम आर लंब है ए बी पर लिखते हैं, ठीक है। ये आपको लिखते जाना है और ये डायग्राम आपको बना देने हैं वहाँ पर स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा हमारा कि प्रश्न दो, एक आठ सेंटीमीटर रेखाखंड खींचिए और इस पर कोई बिंदु एस अंकित कीजिए। एस से होकर सी डी पर एक लंब रूलर और सेट स्क्वायर की द्वारा खींचिए। तो आपको क्या लेना, आठ सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचना है, उस पर एक एस बिंदु अंकित करना है और एस से होकर जाने वाली सी डी एक लंब खींचनी है। यहाँ एम से होकर ए बी पर एक लंब खींचना था, यहाँ पर एस से होकर सी डी पर एक लंब खींचना है रूलर और सेट स्क्वायर की सहायता से। तो देखो यही जैस जो पहले किया था वो करोगे। रूलर की सहायता से रेखा, यहाँ पर हमें क्या बोली गई है, कौन सी रेखा खींचनी है बेटा, वन मिनट, हमें एक रेखा खींचना है, उसका नाम नहीं दिया, ठीक है, हम कुछ भी नाम मान सकते हैं तो अपनी तरफ से। रूलर की सहायता से एक रेखा खंड लिख लेना बेटा, इस लाइन यहाँ काट के रेखा खंड, क्या नाम देखो दोगे बेटा इसको, चलो ए बी ही दे देती हूँ। रेखा खंड ए बी खींचा, ठीक है, ए और बी, वन मिनट में इसको ऊपर करती हूँ। तो इसको नाम दोगे ये काट के रेखा खंड ए बी खींचा, ठीक है, खींचा और उस रेखा पर एक बिंदु क्या एस बिंदु दर्शाना है, ठीक है, एस दर्शाया, ये मत करना, एस बिंदु दर्शाया, ठीक है। तो अब यहाँ इसको नाम दोगे ए बी और इस इसको पॉइंट को क्या दोगे एस, ठीक है। अब रूलर की रेखा पर, रूलर को रेखा पर और समकोण बनाने वाले सेट स्क्वायर को बिंदु पर लाए, ठीक है। फिर उसके बाद अब सेट स्क्वायर और रूलर की सहायता से रेखा कौन सी है बेटा हमारी ए बी, ठीक है, सॉरी हमें सी डी खींचनी है, तो आप इसको काट के क्या करोगे, सी डी खींची, सी डी खींची और ये क्या है, सी डी रेखा किस पर, ए बी पर लंब है, हम इसे क्या कह सकते हैं, सी डी लंब है ए बी लिख सकते हैं।
लिख सकते हैं, ये तो आपको लिखने में लिखना है। अब यहाँ पर same to same in point को हटा के पी क्यू की जगह आपको सी डी, ठीक है। और हाँ बेटा एक और बात, आप इसको सी डी मान रहे हो ना, तो अब यहाँ पर क्या करोगे, ये पॉइंट आपका क्या था, एस था, इन्होंने बोला है एस पॉइंट मानना है और उसको सी से, ये हमने इसको एस पॉइंट माना है, ठीक है। यहाँ पर इस एस पॉइंट पर रख के, और ये हमारी क्या है, ए और बी, ठीक है। यहाँ पर जो रेखा है ये वाली, इस पर एक रेखा खींची ये, जो कि सी डी है, ठीक है। अब इसी रेखा पर हमने सी डी खींच ली तो एस पॉइंट भी सी हो गया, सी बी और एस बी, इसको दोनों नाम दिए हुए हैं, तो आप कोई भी एक दे देना, ठीक है। मान लो आप क्या कर रहे हो, चलो दोनों पॉइंट भी दे सकते हो क्योंकि अब इन्होंने दोनों ही लिखे तो बेटा दोनों ही नाम लिख देना, कोई नहीं। तो इस तरीके से यहाँ पर सी डी खींच दिया आपने, बस ये आपको करना है, ठीक है। फिर आपकी क्या रेखा बन जाएगी, ऐसी बनेगी ए बी, ये बिंदु एस था, यहाँ पर ये आप क्या करोगे, इसको सी भी मान लोगे और डी भी, तो ये सी डी आपने लंब इस पर खींच दी, ठीक है, ए बी पर। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन हो जाएगा। और हाँ बेटा ये आठ सेंटीमीटर की है, ये आठ सेंटीमीटर की है, ये याद रखना, ठीक है। मतलब ये वाली आठ सेंटीमीटर है, ये वाली आपकी, इस पे कोई बिंदु नहीं मानना, बस आपको आठ सेंटीमीटर का एक बिंदु मानना था, बिंदु मान लो, इसको एस पॉइंट नाम मत देना, ठीक है। एक बिंदु दर्शाया, इसको भी कुछ मत लिखना यहाँ पर, आठ सेंटीमीटर जो कि सी बिंदु ही बन जाएगा बाद में, ओके। तो ये आपका फाइनल होगा। इसमें पहले ये ड्रॉ करोगे, फिर इसको स्केल की सहायता से ये वाली रेखा ड्रॉ करोगे तो आपका कुछ इस डाई इस प्रकार का डायग्राम बनेगा। आपको ये वाला ड्रॉ नहीं करना, ये सीखने के लिए था। ये ड्रॉ करोगे और ये फाइनल ड्रॉ करोगे, ठीक है। ये आपकी थी बेटा आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.